दोस्तो आईपेल 2023 का आज फाइनल मुकाबला होने वाला है गुजरा टाइटान्स और चेनली सुपर किंग की बीच में जो कि एहमदाबाद के मोटिर इस्टेडिया में मुकाबला खेला जाएगा दोस्तो अगर बारिस आज फाइनल मुकाबले में और बारिस बंद नहीं होती है तो फिर कैसे डिसाइड होगा क्या चेंपियन कौन है दोस्तो अभी जना चाहते हो आपके मन में इस सवाल है जानने के लिए वीडियो को एक लाइक करिए चेनल को सब्सक्राइब पर ये बहु दोस्तो आईपेल के इतियास में अव तक तो ऐसा नहीं हो पाया है कि बारिस आगई हो फाइनल मुकाबले में मर दोस्तो इस बार चांस बहुत ज़ादा है क्योंकि दोस्तो अगर मौसम विवाग की मानें तो 75% चांस है कि बारिस परे और दोस्तो 75% का मतलब हो जाता है कि बारिस आना लगवक्त है दोस्तो सबसे ज़ादा वार फाइनल में जगे बनाई है चिनने सुपर किंग की टीम ने आईपेल 2008 से लेकर के 2023 तक के बीच में और चार बार आईपेल का खिताब भी जीतने में काम्याव रही है CS के धोनी की कप्तानी में और दोस्तो अगर आज बारिस आ जाती है फाइनल मुकाबला सुरू होने से पहले या फिर मुकाबले के बीच में और बारिस बंद नहीं होती है 3-4 घंटा लगाता और बारिस पड़ती है तो फिर डिसाइट कैसे होगा कि चैंपियन कौन है दोस्तो नेट रंडेट देखा जाएगा उसके बाद फिर डिसाइट ऐसे होगा कि जिस टीम के अंक जादा होंगे और जो टीम सबसे टॉप पे होगी जिसके नेट रंडेट सबसे जादा होंगे वही टीम आईपियल का फाइनल जीच जाएगी बिना खेले अगर तोस नहीं होता तब भी दोस्तो इससे साब से अगर बारिस आ तो गुज्राल टाटन्स को बहुत फाइदा होनी वाला है